बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा ग्रेड 7 का जो Science का टॉपिक है उसमें हम आज यूनिट नंबर 3 से स्टार्ट करेंगे, जिसमें यूनिट नंबर 3 का जो नाम है वो है रिप्रोडक्शन इन प्लांट, यानी पौधों में अमल तौलीद। तो हम इंशाल्लाह इस पे बात करेंगे, रिप्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे, रिप्रोडक्शन के जो काइंड है उन पे बात करेंगे। लेकिन रिप्रोडक्शन स्टार्ट करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने अगर अभी तक मेरा YouTube channel Asim Khan zoologist subscribe नहीं किया तो आप मेरे YouTube channel Asim Khan zoologist को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को वॉच करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें और मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। तो आइए अब हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो रिप्रोडक्शन इन प्लांट, पौधों में अमल तौलीद। तो सबसे पहले ये क्वेश्चन पैदा होता है कि रिप्रोडक्शन का क्या मतलब है। रिप्रोडक्शन को हम आम ज़ुबान में या उर्दू में अमल तौलीद कहते हैं और अमल तौलीद वो अमल होता है जिसमें वालिदैन अपने ही मुशाबे है, अपनी तरह के ऑफस्प्रिंग या औलाद पैदा करते हैं या बच्चे पैदा करते हैं। यानी जानदारों में जो बच्चों के पैदा करने का अमल है उसको हम क्या कहते हैं, रिप्रोडक्शन कहते हैं। तो डेफिनेशन की तरफ चलते हैं। ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म, जितने भी ज़िंदा जानदार है, have the ability, उसमें ये सलाहियत होती है टू प्रोड्यूस मोर ऑर्गेनिज्म, कि वो दूसरे या बहुत ज़्यादा जानदार पैदा करे ऑफ their own kind, अपनी ही किस्म के, बिफोर they die, मौत से कबल। यानी जितने भी जानदार है, ज़िंदा जानदार है, सांस लेने वाले हैं, ख्वाह वो जानवर है या पौधे, वो मरने से या ख़त्म होने से पहले उनमें ये सलाहियत होती है कि वो अपने जैसे बच्चे पैदा कर सकते हैं और इस बच्चों के पैदा करने के अमल को हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। This process is called reproduction. तो इस अमल को हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। काइंड्स ऑफ रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन की अकसाम। There are two main kind of reproduction in plant. चूंकि हमारा ये चैप्टर या ये टॉपिक प्लांट से रिलेटेड है तो हम प्लांट में ही पढ़ेंगे कि पौधों में दो किस्म के रिप्रोडक्शन के अवामिल होते हैं। एक को हम कहते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जिसको हम उर्दू में जिनसी अमल तौलीद कहते हैं।
जिनसी अमल तौलीद, इस पर हम आगे चलकर इंशाल्लाह डिटेल में बात करेंगे। और दूसरा है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जिसको हम कहते हैं गैर जिनसी अमल तौलीद, यानी गैर जिनसी अमल तौलीद और जिनसी अमल तौलीद, इसमें एक डिफरेंस होती है। जिनसी अमल तौलीद या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दोनों वालिदैन होते हैं, यानी मेल और फीमेल, और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सिर्फ एक ही पेरेंट इन्वॉल्व होता है। तो हम सबसे पहले एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट की तरफ बढ़ते हैं। अ काइंड ऑफ रिप्रोडक्शन यानी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन अमल तौलीद की वो किस्म है इन विच जिसमें ओनली वन पेरेंट यानी एक वालिदैन is involved, वो शामिल होता है। It is also called vegetative reproduction, इसको हम वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन भी कहते हैं। ये MCQs के लिए भी नोट कर ले। वेजिटेशन से निकला है, वेजिटेशन कहते हैं पौधे के जो आम हिस्से होते हैं, आर vegetative propagation, या इसको हम vegetative propagation, यानी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन को हम वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन या vegetative propagation भी कहते हैं। Some method of asexual reproduction are given below. अब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कौन कौन से तरीके हैं हम उस पर बात करेंगे। तो उसमें सबसे पहले है कटिंग। कटिंग को हम कहते हैं काटना, यानी लफ्ज से भी पता चलता है कि एक पौधे का हिस्सा है उसको आपने काट लिया और ज़मीन में लगा लिया, उससे दूसरा पौधा पैदा हो गया। तो ये क्या है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, यानी एक ही पेरेंट जो है वो इन्वॉल्व हो गया। देखें, when the cut stem, जब किसी तने को काटा जाता है और ब्रांच या उसकी किसी शाख को, a plant are placed in the soil, और उसको हम जमीन में गाड़ देते हैं उस तने को या उस शाख को, they develop into new plant. तो उससे क्या होता है, एक नया पौधा पैदा होता है। कटिंग की जो एग्जाम्पल है उसमें रोज आता है एंड मिंट प्लांट और पुदीना, यानी जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की जो कटिंग है उसकी जो काइंड है, पहली काइंड, उसकी एग्जांपल में रोज एंड मिंट प्लांट, यानी जो गुलाब का पौधा होता है और पुदीने का पौधा होता है, उसको हम क्या करते हैं, अपने पेरेंट प्लांट से उसको काट देते हैं और ज़मीन में सॉइल में उसको गाड़ देते हैं, फिर उससे नया पौधा निकलता है। तो ये भी यानी सिंगल पेरेंट इसमें इन्वॉल्व हो गया। और सेकंड जो उसकी काइंड है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, वो है ग्राफ्टिंग। ग्राफ्टिंग को हम पेवंदकारी भी कहते हैं, पेवंदकारी या हम इसको कलमकारी भी कहते हैं। इसका मतलब यह है कि अगर एक ऐसा पौधा है जिसकी हमें उसमें इंटरेस्ट हो गई कि ऐसा पौधा मेरा भी हो, तो हम उसकी एक जो ब्रांच होती है उसको काट देते हैं और दूसरे पौधे अपने पौधे में उसको लगा लेते हैं, तो उसको कहते हैं ग्राफ्टिंग, पेवान कर। यानी एक पौधे की ब्रांच को लगा लिया और दूसरे पौधे के स्टेम में या ब्रांच में उसको गाड़ दिया, तो उसको हम कहते हैं ग्राफ्टिंग। इन this method, इस तरीके में cutting are grafted on other plant of same kind, यानी एक ही किस्म का जो पौधा होता है उसको यानी एक से काटा जाता है और दूसरों में ग्राफ्ट किया जाता है या कलमकारी की जाती है या पैवानकारी की जाती है। To improve quality and quantity. Quality कहते हैं मियार को, यानी कि कितना अच्छा है या कितना पायदार है, और क्वांटिटी कहते हैं मिकदार को, अगर हम फसल को ज़्यादा मिकदार करना चाहे, और यील्ड कहते हैं पैदावार को, यानी जो पैदावार होती है उसकी क्वालिटी और क्वांटिटी के मियार को बेहतर करने के लिए हम क्या करते हैं, ग्राफ्टिंग करते हैं, यानी एक पौधे पर दूसरा पौधा लगाते हैं या उसकी कलमकारी या पैवानकारी करते हैं। तो ये जो ग्राफ्टिंग का तरीका है ये भी Asexual Reproduction in plant की एक काइंड है। जो थर्ड टाइप है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की वो है लेयरिंग। लेयरिंग में क्या होता है? लेयरिंग में ऐसा होता है कि अगर फॉर एग्जांपल एक प्लांट है, एक पौधा है, उसकी हम एक ब्रांच को या टहनी को क्या करते हैं, यानी उसी पौधे की जो ब्रांच होती है उसी को हम ज़मीन के अंदर बरीड करते हैं, दफन करते हैं। तो जो दफन किया हुआ हिस्सा होता है उसकी फिर अपनी तरफ से रूट बन जाती है उसी ही प्लांट की, और उससे नया प्लांट ग्रो करता है। तो फिर आखिर में जो पेरेंट प्लांट होता है उसको काट दिया जाता है और उससे वो न्यू पौधा बन जाता है। When the branches of some plant, यानी कुछ पौधे की जो ब्रांचेस होती है, शाखें होती है, आर बरीड, दफनाया जाता है, इन the soil, ज़मीन के अंदर, they develop root, फिर उससे क्या बनते हैं, वो उनकी जड़ें बन जाती है। एंड फाइनली, और आखिरकार, a new plant is form, और उससे एक नया पौधा बन जाता है। The branch, वो शाख, which goes under the soil, जो ज़ेर ज़मीन चली जाती है, is cut, इसको कट ऑफ किया जाता है फ्रॉम the main plant, यानी जो पेरेंट प्लांट होता है या जो पहले का बुनियादी पौधा होता है उससे वो जो नया पौधा बना हुआ होता है उसको काटा जाता है, which grow independently, जो क्या करता है आज़ादाना फिर बढ़ोतरी करता है और आगे बढ़ता है। तो ये भी क्या है, लेयरिंग, ये भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक काइंड है। और इसकी एग्जांपल है जैस्मिन। जैस्मिन को हम कहते हैं चंबेली, यानी जो चंबेली का पौधा है उसकी जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है वो लेयरिंग के ज़रिए होती है, यानी चमेली का जो तना होता है या जो ब्रांच होती है उसको हम ज़मीन में गाड़ देते हैं तो उस ब्रांच से नया पौधा बन जाता है। तो ये भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की एक टाइप है। और जो फोर्थ वन है, जो चौथी किस्म है, उसको रनर्स कहते हैं। ये भी क्या है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की एक टाइप है। इन सम प्लांट्स, कुछ पौधों में, लाइक स्ट्रॉबेरीज एंड कैक्टस, यानी जो स्ट्रॉबेरी होती है और कैक्टस होते हैं, कैक्टस को हम तोहर कहते हैं। ये एक सहराई पौधा होता है जिस पे कांटे वगैरह होती है। उसके क्या हो जाते हैं, स्टेम ग्रोज, उसका जो तना होता है वो बढ़ता है just above the surface of the soil, यानी मिट्टी या जमीन की सरफेस के ऊपर बढ़ता है एंड प्रोड्यूस बड्स, और उस पे बड्स होते हैं या छोटे छोटे दाने नुमा अजसाम उस पर निकल जाती है। This bud detach from the parent, ये बड्स क्या होते हैं, जो पेरेंट प्लांट होता है उससे डिटेच हो जाते हैं, उससे अलग हो जाते हैं and grow into new plant, और उससे फिर क्या बनते हैं, नए पौधे बनते हैं। यानी एक ही पौधे से फिर दूसरे पौधे निकलते हैं बड्स के, उसके बड्स जो होते हैं वो फिर उस प्लांट से अलग हो जाते हैं और सरफेस पर पड़ते ही उससे फिर नए पौधे बनते हैं। स्ट्रॉबेरीज और कैक्टस इस तरीके से प्रोड्यूस होते हैं। और जो आखिरी किस्म है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट के, उसमें ट्यूबर्स है। ट्यूबर्स क्या होते हैं, पोटैटो जो आलू होते हैं, ट्यूबर्स have I or bud, उसकी आंखें या उसके बड्स होते हैं, दाने होते हैं ऑन it, उस पर। अगर हम आलू को देख ले तो उस पे छोटे छोटे जो बर्ड्स होते हैं वो उस पर लगे हुए होते हैं। When tuber are grown, जब ट्यूबर्स की परवरिश होती है, these eye or bud develop into new plant, तो उससे फिर नए पौधे बनते हैं। बाज़ औक़ात हम डेली लाइफ में भी ऑब्जर्वेशन करते हैं कि जो आलू हम घर ले आते हैं और उसको 4-5 दिन के लिए इस्तेमाल नहीं करते और वैसे ही पड़ा रहता है, तो बाज़ औक़ात उसको फेवरेबल टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी वगैरह जो ज़रूरी चीज़ें होती है उसको मुहैया होती है, तो फिर उस पे भी हम देखते हैं कि उस आलू पे भी छोटे छोटे नए पौधे की किस्म की चीज़ें निकल आती है। तो ये क्या है, ट्यूबर है, और ये भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अक़साम है। तो इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि आपको इस टॉपिक की बेहतर समझ आई होगी। फिर भी ऐसा कोई स्टूडेंट है जिसको किसी भी पॉइंट की समझ ना आई हो तो वो कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन कर सकता है। शुक्रिया।